आज की इस वीडियो में Would के इतने सारे प्रयोग सीखेंगे। Would एक वर्ड है जिसका प्रयोग अलग-अलग तरीके से 15 प्लस यूजेस सीखेंगे, जो इस प्रकार है। पहला यूज है Would का। Would का मतलब है कोई काम करता, कोई काम करती या कोई काम करते। अगर तुम मेरे पास आता तो मैं तुम्हें पैसे देता, कोई काम करता। यहाँ पर सेंटेंस है If you came to me, अगर तुम मेरे पास आता, I would give you money, मैं तुम्हें कुछ पैसे देता या मैं तुम्हें पैसे देता। कोई काम करता, वहां पर देखिए Would का प्रयोग किया गया है। यदि मैं घर आता तो मैं तुम्हें जरूर कॉल करता। If I came to house I would definitely call you. यहाँ पर कॉल करता, कोई काम करता, यहाँ पर Would का प्रयोग है। अगर वो अंग्रेजी सीखता तो एक अच्छी नौकरी करता। तो सेंटेंस है If he learn English he would do a good job. यहाँ पर देखिए he would do, यहाँ पर Would का प्रयोग किया गया है कोई काम करता के सेंस के लिए। Would, Would का अगला यूज है जिसका मतलब है गा गे गी। गा गे गी से मतलब है जैसे उसने मुझसे कहा कि मैं बाजार जाऊंगा। He told me that he would go to market. यहाँ पर देखिए Would प्रयोग किया गया है। ये Would क्या है, जैसे कि Would का प्रेजेंट टाइम, प्रेजेंट में हम समझते हैं विल है और पास्ट में यही will he past में Would हो जाता है। यहाँ पर इसे देखिए पहला सेंटेंस पास्ट का है तो दूसरा सेंटेंस will यहाँ पर आता है आगे की के लिए, will past में हो जाएगा तो Would बनेगा। रवि ने मुझसे कहा या उससे कहा कि वो एक कार खरीदेगा। Ravi told him that he would purchase a car. यहाँ पर Would का प्रयोग किया गया है। Would, Would का मतलब है कोई काम किया करता था। अब देखिए Would एक ही वर्ड है लेकिन इसका अलग-अलग कंडीशन में अलग-अलग मीनिंग के साथ प्रयोग किया जा रहा है। कोई काम किया करता था, जैसे हम लोग शराब पिया करते थे, we would drink wine. वो गाना गाया करता था, he would sing a song. तुम शाम में टहलने जाया करता था, you would go for a walk in the evening. यह बदले कोई काम किया करता था मतलब पास्ट का हैबिट बताया जा रहा है कि पास्ट में ऐसा काम किया करता था, प्रेजेंट टाइम में वो कंप्लीटली स्टॉप है। Would, Would का मतलब है क्या बुरा लगेगा, ऐसा कुछ मीनिंग है जिससे बोलते हैं क्या उसको बुरा लगेगा यदि मैं उससे मदद के लिए कहूं तो। तो सेंटेंस बनेगा Would he mind if I say to him for help. यहाँ पर भी देखिए Would का प्रयोग किया गया है।
क्या रवि को बुरा लगेगा यदि हम लोग घर जाएं? Would Ravi mind if we go to house? यहाँ पर देखिए कैसे प्रयोग किया गया है वुड का। तो इन सभी के सेंटेंसेस में, इन सभी तरह के सेंटेंसेस में आसानी से प्रयोग किया जाता है वुड का। क्या आपको बुरा लगेगा यदि मैं आपके साथ बाजार जाऊं? Would you mind if I go to market with you? यहाँ पर सेंटेंसेस बना सकते हैं। वुड का प्रयोग करते हैं ऑफर के लिए, इससे बोलते हैं क्या तुम मेरे साथ रहोगे? Would you live with me? यहाँ पर ऑफर किया जा रहा है। क्या आप एक कॉफी, एक कप कॉफी पियोगे? Would you have a cup of coffee? यहाँ पर देखिए क्या आप एक कप कॉफी पियोगे, यहाँ पर ऑफर किया जाता है कोई भी चीज है, वहां पर वुड का प्रयोग करते हैं। क्या आपके लिए एक कप चाय लाऊं? Would I get you a cup of tea for you? यहाँ पर देखिए वुड का प्रयोग है। तो इन सभी तरह के सेंटेंसेस में वुड का प्रयोग आसानी से कर सकते हैं। वुड का मतलब है क्या चाहेंगे कि वो करूं। तो जैसे सेंटेंस देखिए, क्या तुम चाहोगे कि मैं नदी में नहाऊं? Would you like me to swim in the river? यहाँ पर जो मी है, इस मी का मतलब है मैं, क्योंकि यहाँ पर ऑब्जेक्टिव फॉर्म प्रयोग किया गया है। क्या आप चाहोगे कि मैं अंग्रेजी बोलना सीखूं? Would you like me to learn to speak English? यहाँ पर जो मी है, इस मी से मतलब है मैं, ऑब्जेक्टिव फॉर्म में, इस वजह से आई का मी है। क्या आप चाहोगे कि राहुल शराब पिए? Would you like Rahul to drink wine? यहाँ पर सेंटेंसेस क्या चाहोगे कि कुछ करूं, उस सेंस में प्रयोग किया गया। वुड का मतलब है क्या यह ठीक होगा यदि मैं कुछ करूं। जैसे क्या यह ठीक होगा यदि मैं सुमन से बात करूं? Would it be okay if I talk to Suman? इस बार से क्या यह ठीक होगा यदि वो कंप्यूटर सीखे? Would it be okay if I if he learns computer? या बताइए वुड it be okay, क्या यह ठीक होगा इफ ही लर्न्स कंप्यूटर, यदि वो कंप्यूटर सीखे। क्या यह ठीक होगा यदि मैं तुम्हारा किताब लूं? Would it be okay if I take your book? तो ऐसे सेंटेंसेस बनाया जाता है वुड का प्रयोग करके। यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि किस किस सिचुएशन में प्रयोग किया जा रहा है। वुड, वुड का प्रयोग ऑफर के लिए, जिसका मतलब है कोई काम करना चाहेंगे। जैसे क्या वे लोग यह मोबाइल खरीदना चाहेगा? Would they like to buy this phone? Would they like to buy this phone? क्या वे लोग यह मोबाइल खरीदना चाहेगा? क्या तुम मुझसे अंग्रेजी में बात करना चाहोगे? Would you like to talk to me in English? यहाँ पर देखिए कैसे प्रयोग किया जा रहा है। क्या आप एक कप चाय पीना चाहोगे? Would you like to have a cup of tea? यहाँ पर वुड का प्रयोग किया गया है कोई काम करना चाहोगे ऑफर के लिए।
Would would का मतलब है दिक्कत तो नहीं, जिससे बोलते हैं आपको उसके साथ रहने में कोई दिक्कत तो नहीं, और अक्सर इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हैं। जैसे would you mind living with him, यह काम करने में कोई दिक्कत तो नहीं। Would you mind doing this work, मेरे साथ बाजार जाने में कोई दिक्कत तो नहीं। Would you mind going to market with me, तो यहाँ पर ऐसे ही सेंटेंसेस प्रयोग किया जाता है। कंडीशनल सेंटेंसेस का पार्ट थ्री है, जो कि इस प्रकार से होगा, if subject had V three plus subject comma subject plus would have plus V three plus subject. यहाँ पर Would का प्रयोग किया गया है। इसे इसका मीनिंग होगा अगर ये होता तो वो हो चुका होता, यदि वो अंग्रेजी सीखता तो वो एक ऐसी नौकरी पा चुका होता। तो सेंटेंस बनाएंगे, if he had learned English he would have got a good job. अगर मेरे पास पैसे होता तो मैं गरीबों की मदद कर चुका होता। If I had money I would have helped the poor. यहाँ पर पोजीशन भी दिखा सकते हैं कि पास्ट में मेरे पास कोई भी चीजें होता, इस प्रकार से। अगला है Would have का प्रयोग, जिसका मतलब है कोई भी चीजें पास होता, जैसे उन लोगों के पास कई सारे पैसे होते, तो सेंटेंस सुनाएंगे they would have a lot of money या लॉट्स ऑफ मनी। प्रिया के पास एक कार होता, Priya would have a car. मेरे पास कई सारे दोस्त होते, I would have many friends, ऐसे प्रयोग करते हैं। अगला प्रयोग है Would have का, जिसका मीनिंग है कोई काम कर चुका होता। सभी वर्ड्स में छिपा हुआ है, लगा हुआ है Would, जो कि इस प्रकार से मीनिंग है। वे लोग अंग्रेजी सीख चुके होते, they would have learn English. यहाँ पर Would have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म प्रयोग हुआ है। वो गाना गा चुकी होती, she would have sung a song. यहाँ पर जो संग लिखा हुआ है, संग भी वर्ब का थर्ड फॉर्म है। वो एक, वो राहुल से मिल चुका होता, he would have met Rahul. तो ऐसे प्रयोग कर सकते हैं, वो राहुल से मिल चुका होता, कोई काम कर लिया होता या कर चुका होता, दोनों के लिए Would have का प्रयोग करते हैं। Would have to, would have to का मतलब है कोई काम करना पड़ता होगा, जिसे आपको खाना बनाना पड़ता होगा। You would have to cook food. यहाँ पर Would have to के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्रयोग किया गया है। उसे सुबह में जल्दी उठना पड़ता होगा, he would have to get up early in the morning. Would be, would be का मतलब है होता, कोई भी चीजें होता या कोई स्थान पर होता। वो मेरा सबसे अच्छा दोस्त होती, लेकिन उसने मुझे इस्तेमाल करने की कोशिश की। तो सेंटेंस बनाएंगे, she would be my best friend but she try to use me, she try to misuse me, ऐसे भी हम बोल सकते हैं।
राहुल अभी एक चिकित्सक होता, एक बड़ा चिकित्सक होता। Rahul would be a great doctor now. यहाँ पर Would be के बाद आप कोई भी पोस्ट का नाम दिखा सकते हैं जो आप होते, लेकिन प्रेजेंट में आप नहीं है। Would have had, इसका मतलब है पास होता, एक लंबे समय से पास होता। जैसे मेरे पास आज एक बाइक होता, I would have had a bike today. यदि उसने पहले अंग्रेजी सीखता तो उसके पास एक अच्छा जॉब होता। If he learned English before या earlier he would have had a good job. यहाँ पर ऐसे प्रयोग किया जाता है Would have had की मदद से। Would rather, यहाँ पर देखिए इसमें भी Would लगा हुआ है, इसका मतलब है इससे अच्छा या के बजाय। जैसे मैं चाय पीने के बजाय कॉफी पीना पसंद करूंगा, I would rather take coffee than tea. यहाँ पर Would rather के जगह पर आप प्रेफर का भी प्रयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वो टीवी देखने के बजाय सोना पसंद करेगा, he would rather sleep than watch TV. मैं खेलने के बजाय पढ़ना पसंद करूंगा, I would rather study than play, I would prefer study than play. ऐसे भी हम बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रेफर के बाद टू का प्रयोग किया जाता है। इस बातों को ध्यान रखेंगे और रेदर के साथ आप then का प्रयोग कर सकते हैं, प्रेफर के साथ to. So guys, thanks for watching, that's all for today.